तो यहाँ पर फाइनली आपको पता है यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा एक नई भर्ती stenographer का विज्ञापन 2 दिसंबर 2024 को प्रकाशित कर दिया गया था। ऑनलाइन आवेदन आपको पता है 26 दिसंबर से शुरू किया जाएगा और 25 जनवरी 2025 तक लिए जाएंगे। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि आपका 1 फरवरी 2025 रखी गई है। सारी जानकारी आपको पिछली वीडियो में बताया गया था। पेट 2023 के आधार पर छात्रों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, तो जो भी छात्र पेट 2023 में बैठे थे वो छात्र इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। पच्चीस रुपये के शुल्क से आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। उसके बाद आपको आपके स्कोर के आधार पर उन कई गुना छात्रों को, लगभग तैंतीस चौंतीस गुना छात्रों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। उन छात्रों का मेन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका टाइपिंग का एग्जाम होगा, फिर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो चलिए, ये तो रही पिछली जानकारी। तो चलिए अब हम देख लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा पिछली जो stenographer की भर्ती आई थी उसमें कितने छात्रों को शॉर्टलिस्ट किया गया था और पेट 2022 के आधार पर वहाँ पर stenographer की भर्ती थी, तो पेट का जो स्कोर शॉर्टलिस्ट किया गया था कितना स्कोर गया था। साथ में हम सिलेबस देखेंगे जो कि आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए सारी जानकारी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप सिलेबस समझिए, सिलेबस आपका क्या है। हिंदी से तीस प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। बेस्ट बुक आपका लूसेंट का होगा, बाकी आप वीडियो के माध्यम से भी अच्छी खासी तैयारी कर सकते हैं। साथ में यूपी जीके के बीस प्रश्न पूछे जाएंगे, कंप्यूटर के पंद्रह प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, तर्क शक्ति मतलब रीजनिंग के पंद्रह प्रश्न होंगे तो समान ज्ञान के बीस प्रश्न होंगे। तो जब आप इनको ऐड करेंगे टोटल आपका सौ नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। सौ नंबर का आपका पेपर होगा, दो घंटे का आपका समय दिया जाएगा, साथ में एक बटे चार की माइनस मार्किंग भी रहने वाली है। उसके बाद कुछ गुना छात्रों को स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें से अस्सी वर्ड प्रति मिनट इंग्लिश के आपके टाइप टाइपिंग के रहेंगे। उसके बाद हिंदी के पच्चीस वर्ड पर प्रति मिनट आपके हिंदी के रहने वाले हैं। हालांकि स्टेनो का जो टाइपिंग स्किल चेक होता है थोड़ा सा डिफरेंट है। बाकी अदर एग्जाम में अगर आप बैठे होंगे तो वहाँ पर जो टाइपिंग स्किल चेक किया जाता है और जो स्टेनो का होता है थोड़ा सा डिफरेंट होता है। आगे चलिए हम देख लेते हैं पेट 2022 के आधार पर जो भर्ती आई थी, हालांकि उसमें पद थे सिर्फ तीन सौ तैंतीस, इस बार पद हैं छः सौ इकसठ। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। सीट थी तीन सौ तैंतीस, जो शॉर्टलिस्ट कटाफ बनाया गया था वह जनरल का था उनसठ दशमलव आठ आठ, ओबीसी का था उनसठ दशमलव आठ आठ, एस सी का था चौवन दशमलव तीन, एस टी का था पैंतीस दशमलव तीन तीन और ई डब्ल्यू एस का था उनसठ दशमलव आठ आठ। इतने नंबर जो भी छात्र पाए थे कैटेगरी वाइज उन छात्रों को मेन एग्जाम के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था।
छात्रों की संख्या जो थी वो आपकी कितनी थी? ग्यारह हज़ार एक सौ पैंतीस। तीन सौ तैंतीस से आप डिवाइड करके पता कर सकते हैं, लगभग तैंतीस चौंतीस परसेंट आपका आएगा जो छात्र शॉर्ट लिस्ट के जरिए मेन एग्जाम के लिए बुलाए गए थे। इस बार भी लगभग तैंतीस गुना, चौंतीस गुना या चालीस गुना आप कर सकते हैं छात्रों को बुलाया जा सकता है। सीट अधिक है तो कटाप कम जाएगा, ये लगभग आप अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन कुछ भी कहना अभी सही नहीं होगा। कभी-कभी सीट अधिक रहने के बाद भी कटाप हाई चला जाता है, क्योंकि छात्र जो पेट 2022 में बैठे थे, जब 2023 में बैठे अच्छा स्कोर कर सकते हैं, तो छात्रों का कंपटीशन यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। बाकी आप तैयारी में लगे रहे, अगर आपका ठीक ठाक 50 के करीब स्कोर है तो आप शॉर्टलिस्ट किए जा सकते हैं। एक अनुमान के आधार पर हम बता रहे हैं, कम नंबर वाले भी छात्र शॉर्टलिस्ट किए जा सकते हैं, लेकिन करीब जो अनुमान है वो 50 नंबर आपका होना चाहिए अगर आप जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल से जुड़े रहें। जय हिंद।